जय हिंद। आज हम लोग SSC MTS 2022 का सेट नंबर 32 को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। टोटल जो एग्जाम हुआ था आपका 48 सेट में एग्जाम हुआ है और हम इसके 32 नंबर को डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम जो है आपका TARGET SSC by Manik Nayak है और लिंक भी आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और लिंक आप लिंक से डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं या फिर नाम सर्च कर सकते हैं। वहाँ पे इंपॉर्टेंट पीडीएफ दे रखा है और प्रीवियस पेपर भी वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि धातुओं का वह गुण जिसे के कारण उन्हें खींचकर पतले तार में बनाया जा सकता है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम तन्यता कहते हैं, इसे यानी डक्टिलिटी कहा जाता है। तो धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें खींचकर पतले तार में बनाए जा सकते हैं तो आपका तन्यता इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तन्यता मतलब होता है डक्टिलिटी होता है, ठीक है, डक्टिलिटी। नेक्स्ट है पांड्य राजवंश की राजधानी क्या थी? तो पांडवों की राजधानी थी आपकी मदुरै, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांडव राजवंश की राजधानी थी आपकी मदुरै, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांड्य की राजधानी मदुरै, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे बताना है कि पहला है एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम जो होता है आपका, यह झिल्ली युक्त नलिकाओं तथा सीट का एक बहुत बड़ा नेटवर्क होता है, सही बात है। यह संरचना में प्लाज्मा झिल्ली के समान होता है। दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे क्या है, करेक्ट हो जाएगा, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है पृथ्वी का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रशांत महासागर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रशांत महासागर और इसी महासागर में क्या आपका है, आपका मैरियाना ट्रेंच या फिर चैलेंजर डीप कह सकते हैं। तो पृथ्वी का सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रशांत महासागर। नेक्स्ट है सिलसिला और चांदनी जैसे ब्लॉकबस्टर फिल्मों के फिल्में किसके संगीत और उनकी संगीत प्रतिभा के बेहतरीन अभिव्यक्ति है? तो पंडित शिव कुमार शर्मा इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो सिलसिला और चांदनी जैसे ब्लॉकबस्टर फिल्मों के फिल्में किसके संगीत और उनके संगीत प्रतिभा के बेहतरीन अभिव्यक्ति है? तो यह है आपका पंडित शिव कुमार शर्मा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः देखिए, रुक्मणी देवी अरुंडेल भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से जुड़े हैं? तो रुक्मणी देवी अरुंडेल का जो संबंध है आपका भारतनाट्यम से संबंधित है। रुक्मणी देवी अरुंडेल का संबंध किससे है? भारतनाट्यम, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और याद रखिए भारतनाट्यम का जो संबंध है आपका नर्तकी नटराज का भी संबंध है और रुक्मणी देवी अरुंडेल का भी संबंध है और टी बाला सरस्वती का भी संबंध जो है आपका भारतनाट्यम डांस से ही संबंधित है। नेक्स्ट है यहाँ पे, और कुचिपुड़ी के लिए आपका कौन सा हो जाएगा? तो कुचिपुड़ी के लिए जो फेमस है आपके अपर्णा सतीशन हो जाएंगे कुचिपुड़ी के लिए, याद रखिएगा। और कथक के लिए आप मेरे को बताइएगा बिरजू महाराज हो जाएंगे कथक के लिए। नेक्स्ट है वित्त वर्ष 2022 के केंद्रीय बजट में की गई घोषणाओं के अनुसार कोयला गैसीकरण के लिए कितनी मार्गदर्शी परियोजनाएं स्थापित की जानी है? तो चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो वित्त वर्ष 2022 के केंद्रीय बजट में की गई घोषणाओं के अनुसार कोयला गैसीकरण के लिए कितनी मार्गदर्शी परियोजनाएं स्थापित की जानी है? तो चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक पारंपरिक बास्केटबॉल टीम में बारह खिलाड़ी होते हैं जिसमें से किसी भी समय कोर्ट पर पांच बास्केटबॉल खिलाड़ी होते हैं। तो एक पारंपरिक बास्केटबॉल टीम में बारह खिलाड़ी होते हैं जिसमें से किसी भी समय कोर्ट पर बास्केटबॉल खिलाड़ी होते हैं पांच, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तांजावुर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर भारत के सबसे बड़े मंदिर में से एक है और चोल राजवंश के काल में के दौरान नियमित यह मंदिर द्रविड़ वास्तुकला का एक उदाहरण है और इसको बनाए कौन थे? इसको बनाए थे राजा राजा प्रथम ने बनाया था। तंजौर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर भारत के सबसे बड़े मंदिरों में से एक है और चोल राजवंश के राजा राजा प्रथम के काल में के दौरान यह बनाया गया था और यह मंदिर द्रविड़ शैली वास्तुकला का एक बेहतरीन उदाहरण है। नेक्स्ट है 2022 में अंतर्राष्ट्रीय हवाई संपर्क योजना की शुरुआत किसने की थी? तो आपका ज्योतिरादित्य सिंधिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो 2022 में अंतर्राष्ट्रीय हवाई संपर्क योजना की शुरुआत जो है आपका ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया था। निम्नलिखित में से कौन महानदी की एक सहायक नदी है? तो महानदी की सहायक नदी है इंद्रावती, इसका नहीं है पूछा तो इंद्रावती जो है महा-, महानदी की सहायक नदी नहीं है। बाकी हसदेव है, शिवनाथ है और तेलन नदी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो महानदी की सहायक नदी कौन सी नहीं है? तो इंद्रावती जो है आपका सहायक नदी नहीं है। नेक्स्ट है मोत्सु जो होता है आपका मोत्सु महोत्सव बहुत ही हर्ष उल्लास का अवसर होता है क्योंकि बुआई का मौसम समाप्त हो चुका होता है और यह उत्सव जो आपका नागालैंड की एक एओ जनजाति द्वारा मनाया जाता है आपका मोत्सु त्यौहार। तो मोत्सु जो आपका मोत्सु मोत्सु जो आपका मोत्सु कहाँ पे मनाते हैं? तो नागालैंड का त्यौहार है। नागालैंड का दो और त्यौहार है, एक तो आपका सेक्रेनी हो जाएगा और दूसरा आपका कौन सा हो जाएगा हॉर्नबिल उत्सव हो जाएगा और तीसरा आपका मोत्सु त्यौहार हो जाएगा जो कि नागालैंड का फेमस कह सकते हैं त्यौहार है। नेक्स्ट है आय या उपभोग के स्तर के आधार पर निर्धनता मापने के लिए इनमें से किस सामान्य शब्द का प्रयोग करते हैं? तो ये हो जाएगा आपका पोवर्टी लाइन या फिर निर्धनता रेखा कह सकते हैं। सिंपल सा वर्ड में कहेंगे तो आपका पोवर्टी लाइन आप याद रखिएगा। तो आय या उपभोग के स्तरों के आधार पर निर्धनता मापने के लिए इनमें से किस सामान्य शब्द का प्रयोग करते हैं? तो पोवर्टी लाइन का हम यूज करते हैं, निर्धनता रेखा का यूज करते हैं। अप्रैल 2022 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार भारत में कपास का अग्रणी या उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये हो जाएगा गुजरात, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कपास का जो है अग्रणी उत्पादक राज्य है आपका गुजरात, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने किस वर्ष नील की खेती करने वालों के खिलाफ चंपारण आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो 1917 में किए थे। महात्मा गांधी ने किस वर्ष नील की खेती करने वाले के खिलाफ चंपारण आंदोलन का नेतृत्व किए थे? तो 1917 में आंदोलन किए थे चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है आपका पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाली पहले भारतीय थे? तो आपका सुरेश मुकुंद इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय बने थे? तो सुरेश मुकुंद इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन 6 अप्रैल 2022 तक की स्थिति के अनुसार भारत का सबसे धनी व्यक्ति है? तो ये है आपके मुकेश अंबानी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन 6 अप्रैल 2022 तक की स्थिति के अनुसार भारत के सबसे धनी व्यक्ति है? तो मुकेश अंबानी हो जाएंगे। नेक्स्ट है कोई भी व्यक्ति अधिनियम यानी राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम के तहत राष्ट्रीय ध्वज, भारतीय संविधान और राष्ट्रगान का अनादर नहीं कर सकता है। तो कोई भी व्यक्ति जो है राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम के तहत राष्ट्रीय ध्वज, भारतीय संविधान और राष्ट्रगान का अनादर नहीं कर सकता है किसी भी कीमत पे।
नेक्स्ट है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति को भारतीय नागरिक और कम से कम 30 वर्ष का आयु होना आवश्यक है। तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति को या तो भारतीय नागरिक होगा या फिर आपका कम से कम 30 वर्ष होना चाहिए। इन दोनों, ये दोनों ही होना चाहिए, ठीक है। भारतीय नागरिक के साथ साथ 30 वर्ष का होना चाहिए। अगर हम बात करते हैं ये आपका राज्यसभा का है। अगर बात करते हैं आपका 35 वर्ष हो गया राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का, प्रेसिडेंट के लिए और गवर्नर के लिए, और 25 साल होता है आपका लोकसभा के लिए होता है, और, और उसके बाद जो होता है 21 वर्ष होता है म्यूनिसिपालिटी के लिए होता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, आत्मकथा और उसके लेखक से संबंधित इनमें से कौन सा युग्म गलत पूछा है? तो गलत कौन सा है? तो ये हो जाएगा the test of my life जो आपका कपिल देव का नहीं है, तो ये आपका the test of my life किसका है? तो युवराज सिंह का है। तो युवराज सिंह का है the test of my life हो जाएगा। अनब्रेकेबल जो है मैरी कॉम का है, एस अगेंस्ट और जो होगा सानिया मिर्जा का है, playing it my way Sachin Tendulkar का हो जाएगा, ठीक है। तो आपका और कपिल देव का कौन सा हो जाएगा? कपिल देव का हो जाएगा straight from the heart, straight from the heart हो जाएगा आपका कपिल देव का हो जाएगा। अनब्रेकेबल मैरी कॉम का हो जाएगा, एस अगेंस्ट और सानिया मिर्जा का हो जाएगा, playing it my way Sachin Tendulkar और the test of my life होगा युवराज सिंह का। निम्नलिखित गुप्त शासकों में से किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। तो निम्नलिखित शासकों में से किसे भारत का नेपोलियन कहते हैं? तो ये कहते हैं आपका समुद्रगुप्त को कहा जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम को क्या कहते हैं? महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने आपका विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश सांसद हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे? तो यहाँ पे दादा भाई नौरोजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा और इन्हें grand old man of India कहा जाता है और इन्होंने 3 बार जो है आपका प्रेसिडेंटशिप कांग्रेस की अध्यक्षता ग्रहण की थी। तो निम्नलिखित में से कौन लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश सांसद हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे? तो आपका दादा भाई नौरोजी। इनकी बुक का नाम था poverty and un British rule in India, जिसमें उन्होंने पहली बार नेशनल इनकम को बताया था, भारत का नेशनल इनकम को दिखाया था। भारत ने 2020 तक किस खेल में 8 ओलंपिक स्वर्ण पदक जीते हैं? तो 8 ओलंपिक स्वर्ण पदक आपका हॉकी में जीता गया है। तो भारत ने 2020 तक किस खेल में 8 स्वर्ण ओलंपिक स्वर्ण ओलंपिक जो है जीता गया है, स्वर्ण ओलंपिक स्वर्ण पदक जीते हैं? तो आपका हॉकी में 8 ओलंपिक स्वर्ण पदक जीते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है कि एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों पर होने वाली मौतों की संख्या को मृत्यु दर के रूप में जाना जाता है। तो एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों पर होने वाली मृत्यु को हम क्या कहेंगे? तो इसको हम मृत्यु दर कहते हैं। और ये हमारा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए क्या करना है, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का नाम जो आपका target SSC by Manik Nayak है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।